तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग भाद भाद सवागत है हमारे शेनल गौट टेक्निकल तोस्तों सिखाना मेरा कम सीखना आपका सीधे टॉपिक पर आ जाते हैं लेकिन उससे पहले थोड़ा सा थोड़ा देशी पना आ गया ठीक है चलो ठीक है तो आज का टॉपिक स्टार् आपके message box में आता है share chat की तरफ से message जिसमें ये लिखा होता है कि आप share chat champion बनने के लिए तयार हैं और आप इस link पर click करें और अपना form जो है वो भरें उस form में क्या-क्या होता है अपना name address और ये सब अपना bank की detail भरनी होती है तो जैसे वो link आप click करते हैं वो link जो है वो open न हो पेज open नहीं होता तो आज की topic में हम यही बात करने वाले हैं या दोस्तों तो जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजट कर रहे हैं वो हमारे चैनल को subscribe कर दो यार सब्सक्राइब करके साथ में लेकर notification bell को भी जरूर दबादें और वीडियो को पहले से करते हैं लाइक उसको click करो और यहाँ पे एक notification bell है उसको दबादो ताके share chat पर जो भी वीडियो में लाता हूँ आप तक ज़रूर पहुंचा है तो दोस्तों आज की वीडियो चलो फटा फटा फट से start करते हैं यहाँ पर देखा जाए तो share chat champion के लिए जो message आप तक पहुंचता है सबसे पह जान रखें जो message आपके पास आया है आपके inbox में आया है उस message को open करने के लिए share chat बोलता है यानि के link पर click करें और जब आप link पर click करते हैं तो वो open नहीं होता या फिर उसमें page error दिखाता है या फिर दिखाता है page not found या दिखाता है this link not found इस तरह से कुछ चीज़े दिखाता है लेकिन आपको बार-बार share chat पर गलती से भी कोई reply message नहीं करना है पहली चीज़ तो आप यह जान दो आपको वहाँ पर कोई भी reply नहीं करना है हाँ आपको इतना मैं बता दूँ कि आप जब message आपके पास receive होता है तो आप अपने आपको समझ लो कि मैं share chat champion बन चुका तो share chat यह देखता है कि आप वागी पैसे कमाना चाहरे हो या फिर इस link को click करके फड़ावर से पॉन भरोगे या फिर अपना कुछ करोगे या नहीं करोगे वो यह देखता है लेकिन आपके अगर तो तुरंट से link क्लिक करते हो और उसको उठागे upload करते हो लेकिन वहाँ प पूरा रिव्यू करा है आपके चैनल को आपके पेज को पूरा रिव्यू करके आपकी वीडियो को देखा है और उसमें original कितना contain है वो चीज को देखा है कितने share chat camera से बने वो सारी चीज़े एक review में होता है एक review process होता है उस review process complete करने के बाद ही आपको एक message मिलता है उस message को म पतलब दिमाग में आना चीए आपके कि आप जो अपने post डालते थे share chat पर उस message के आने से पहले सेम वैसे ही post आप डालते रहो उस message के आने के बाद भी दोबारा message आता है share chat की तरफ से कि आप direct link पर click करें दो तिन बार ये message आता है आपके पास हो सकता है पहले वाली link ना आपको दोस्तो share chat वाले जब आपको select करते हैं तो वो आपके पीछे पडते हैं पहले आप उनके पीशे पर्ते हो कहा हम स्लेक्ट कर लो कर पर फिल नहीं कर पारें ओपन नहीं हो पाई है तो उसको छेड़ो भी मन आप वैसे ही अपने पोस्ट पनाओ पोस्ट आलो काम चलाओ तो I hope कि आज की वीडियो मां आप सब लोगो को ये पसंद आया होगा मुझे टॉपिक जो है बहुत अच्छा लगा और क्यूंके मेरे पास लगब लगब एक महीने से ऐसे टॉपिक पर काम हो रहे थे एक महीने से मेरे पास कमेंट्स पर आ रहे थे और जब मैं शेयर चैट प बाद आपको करना क्या होता है यह तो पता ही है ना बस तो फिर जब पता है तो उपर से लिकल के आ गया होगा इसको सब्सक्राइब करके साथ मेले को नॉटिफिकेशन बेल को जरूर दबातो ठीक है वीडियो को लाइक कर दो आज के लिए बस इतना ही है